जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं महाशिवरात्रि पर आसान शब्दों में निबंध। तो आइए शुरू करते हैं। भारत को अक्सर त्योहारों का देश कहकर पुकारा जाता है, क्योंकि यहाँ अलग-अलग सभ्यता, धर्म और संस्कृति से जुड़े लोग रहते हैं, जो इसे विभिन्न त्योहारों का गढ़ बनाता है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसी कारण यहाँ वर्ष में विभिन्न तरह के त्योहार मनाए जाते हैं। ये त्योहार भारत की अखंडता, प्रभुत्व और भाईचारे का प्रतीक है। महाशिवरात्रि हिंदू धर्म का एक पवित्र त्योहार है। यह त्योहार हिंदू पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार महाशिवरात्रि पर शिवलिंग की उत्पत्ति हुई थी और इसी दिन सबसे पहले भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी ने शिवलिंग की पूजा की थी। इस दिन भगवान शिव के प्रत्येक मंदिर को भव्य रूप से सजाया जाता है। महाशिवरात्रि पर शिवजी के विशेष पूजा आराधना, व्रत और जलाभिषेक किया जाता है। महाशिवरात्रि पर दिन भर पूजा के साथ रात में भी भोले भंडारी की पूजा करने का विशेष महत्व होता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की विवाह हुआ था। साल में होने वाली बारह शिवरात्रियों में महाशिवरात्रि को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। भारत सहित पूरी दुनिया में महाशिवरात्रि का पावन पर्व बहुत ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। सत्य ही शिव है और शिव ही सुंदर है, तभी तो भगवान आशुतोष को सत्यम शिवम सुंदरम कहा जाता है। भगवान शिव की महिमा अपरंपार है। भोलेनाथ को प्रसन्न करने का ही महापर्व है। हमारे धर्म शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि महाशिवरात्रि का व्रत करने वाले साधक को मोक्ष की प्राप्ति होती है। जगत में रहते हुए मनुष्य का कल्याण करने वाला व्रत है महाशिवरात्रि। इस व्रत को रखने से साधक के सभी दुखों, पीड़ाओं का अंत तो होता ही है, साथ ही मनोकामनाएं भी पूर्ण होती है। शिव की साधना से धन्य धान्य, सुख सौभाग्य और समृद्धि की कमी कभी नहीं होती।
दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हाँ, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसी ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।